खेत खजाना में आपका स्वागत है आज 25 जुलाई है और दिन है सोमबार आज सरसों के साथ साथ खल बिनोला और थोड़ी सी सरचा गेहूं पर भी करेंगे बहुत से साथियों की मांग है गेहूं के बारे में तो आप से सबसे पहले तो वही बिनमर निमीदन के आप इस चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे और सबस्क्राइब करने के साथ साथ बेल आइकोन की घंटी जूर दबाईए ताकि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आप तक पहुंचे बात शुरू करते हैं सरसों से सरसों का बाजार जैसा शनीवार को था वैसा ही आज भी खड़ा है कोई बड़ा परिवर्तन नहीं है नौर्वे की गिरावट भर्दपुर के बाजार पे दिखाई दी है और किसी बाजार में कोई बड़ी गिरावट दिखाई नहीं दी है कहीं कहीं 20-30 रुपे की व्रिदी भी हुई है लेकिन आप इसे stable कह सकते हैं, stir कह सकते हैं इसमें कोई परिवर्तन नहीं कहा जा सकता सरसो तेल की जो टिमांड है वो कमजोर है क्योंकि इंटरनेशनल मार्किट में जो पाम तेल का इंडोनेशिया जो पाम तेल का जो मिर्याद का जो कोशिशियन लगातार बढ़ा रहा है उससे दबाव बढ़ रहा है, उससे दूसरे तेलों पर भी दबाव है हलनकि आज दिन में पाम तेल के बजार में भी थोड़ा सा सुधार दिखाई दिया और सोया का जो तेल है, विदेशी आयती तेल वो भी आज तो यह जो इंटरनेशनल मार्किट के जो दबाव है, उसके कारण सरसों के तेल की डिमांड भी कमजोर है क्योंकि बड़ी तेल कंपनियां जो आयात करने का काम करती है, विदेशी तेलों का, वे बहुत बड़े घाटे से जोज रही है और थोटे वैपारी भी जो तेल के कारण से जुड़े हुए हैं, वे भी बड़ी आर्थिक चुलोतियों का सामना कर रहे हैं इसलिए एक बार यह स्टिती ऐसी है कि जैसे दूद का जला हुआ जो चाज को फूप मारके बीता है इसी तरह से जो दूसरे तेलों के कारण से जा रहे हैं, उनमें भी करण फूप के रखे जा रहे हैं और नोट करने वाली बात यह भी है कि न तो मक्का नहीं, बिनोला के तेल में कोई कमी आ रही है नहीं मुंफुली के तेल में गिरावट आ रही है, छिटपुट एक दो रुपे की उपर नीचे होता है नहीं सरसों के तेल में कोई ज़्यादा कटबड हो रहा है तो अब आगे आगे सरसों के तेल की मांग निकलनी चाहिए क्योंकि छोटे मोठे तेोहार भी नजदीक है और मौनसून चल ही रहा है और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि आगे सारे सीजन ही खपत वाले है सरसों के उपलबदता कम है कुल में लागकर के आगे सरसों के उपलबदता का संकट बढ़ सकता है और इस से बाजार में तेजी की सभावना बनती है लेकिन तोड़ा सा time order लगेगा हमें वेट करना चाहिए इतजार करना चाहिए सरसों में ठीक ठाक सुधार के लिए अभी कुछ दिन का इतजार अभी और वालचित है जरूरी है सरसों के बाद सरसों के बाद बात कर लेते हैं थोड़ी सी खल वीनोला की मैं पिछले कई दिन से आप से रिवेदन कर रहा हूँ कि डिमांड 25 जुलाई के बाद निकलेगी और बेन न कलना चुरू होगया है अच्छी डिमांड आ रही है बिनोला खल की और स्टॉक आप जानते हैं कि ने तो वाइदा में है और ने ही हाजर में है और इसलिए वाइदा बादार भी आज सुबह से ही काफी अच्छी तेजी से साथ कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है और ऐसे लग रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर इसमें और अच्छी देजी कंती भी दिखाई दे सकती है क्योंकि बिनोला की लब्दता कहीं नहीं है कपास की जो इस साल की फसल थी वो खत्म हो चुकी है और जो नहीं फसल है वो भी बरसातें इस तरह से हुई है कपास के खेतों में जैसे उनसे फसलों को बड़ा भारी नुक्सान हुआ है अभी तक सही आंकलन सामने नहीं आया है लेकिन अकेले विधर्ब में महारास्ट्रा के अंदर आठ लाख एक्टेर के अंदर फसलों को नुक्सान बताया गया है सभी तरह की फसलों में उसमें कपास भी शामिल है तो अगर कपास का उत्पादन कम नहीं होगा तो कम से कम फसल लेट जरूर आएगी लेट आई इसका मतलब यह है कि महारास्ट्रा रोजरात दोनों की फसल लेट होने से जो वाइदा का स्टॉक है वहीं से पूर्ती होता है अरियाना पंजाब के उसे पूर्ती संभब नहीं होती क्योंकि क्वालिटी का परक है यहां 78% 9% टेल की खल होती है वहां 6% की खल होती है वहीं चलती है उसी बादार में चलती है तो कुल मिलाकर के मांग अच्छी निकलने से आप बादार आगे और तेजी के साथ बढ़ सक सब्सक्राइगा एक तरफा पेजी भी दिखाई दे सकती है गेहूं का आप जो बादार है वो पिछले एक महीने के अंदर सोर पैसे लेकर के तीन सोर पैसे तक सुद्रा है अलांकि युक्रेन और रूस ने तीन-चार दिन पहले एक समझोता किया था कि वह गेहूं के निरय प्रियात में गूसरिक बादक नहीं बनेंगे और दूसरे ही दिन एक ओडेसा ओडेसा एक पोर्ट है युक्रेन में युक्रेन में जहां पर एक बड़ा हमला किया मिजाइल से और ऐसा लगा कि यह हमला रूस ने किया हालांकि रूस ने बात में से इंकार किया खैर यह हमार तो भी भरतिये गेहूं के बाजार पर कोई बहुत बड़ी गिरावट की संपावना नहीं है बाजार यहीं रुख सकता है या 150 रुपे एक महिने के अंदर और बढ़ सकता है तो कुलबला करके अभी इसमें भी इंतजार किस्किती है आईए कुछ बाजार कोई मंडियों के भाव देख लेते हैं भरतपुर का भाव है आज 6,342 रुपे सलोनी आज 7150 से 7200 पर कारोबार कर रहे है जैपुर 6,825 दिली 6,400 मुरेना 6,000 गंगापुर सिटी 6,345 कोटा 6,100 गड़साना 6,000 अलवर 6,400 निवई मंडी 6,725 खेरली 6,460 बिकानेर 6,000 कवालियर 6,100 हिसाथ 6,200 दादरी 6,300 केकडी 6,500 राइसिंग नगर 5,991 गंगानगर 6,92 हनुआंगर 5,950 नोवर 6,040 मंडी डपवली 5,600 देवली मंडी 6,500 अपोहर मंडी 5,905 और सिर्षा में आज सर् परपे से लेकर के 6,300 में रुपरी कल फिर आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्टा